नमश्कार आप देख रहे हैं आजे भारत और मैं हूँ आपके साथ शुप्रा हमारे साथ आज मौजूद है हमारे खास महमान जदियों के प्रगता नीरज कुमार जी नीरज जी स्वागत है आपका आजे भारत धन्यवाद आज अनन्त सिंग रोड शो कर रहे हैं काफी भीर जमा हो रही है और दावा कर रहे हैं कि जीत जाएंगे क्या लगता है आपको मानिय विधायक अनन्त सिंग जी ने जुकिवा लालू जी के साथ फिक्स बैच उनका है ते जश्वी यादव उनको बैड एलिमेंट कहता है और कॉंग्रेस मुनका प्रवेश द्वार खुल गया तो आदरनिय राहूल गांदी जी को बधाई कि अनन्त सिंग जैसे व्यक्त जिसने जनता दलियू छोड़ दिया अखिल भारतिया पार्टी है जिसको मानिय उच्छ ने आलेने क्राइसिस अफ साइटी कहा हो समाज का संकट कहा हो वह कॉंग्रेस पार्टी और महा गटवंदन के नए संकट मोचक बने इसके लिए कम से कम हिरदे से आपको आभार सर आप शुद्धी करण के अभी बात कर रहे हैं और एक टाइम था जब अनन्द सिंग आपकी ही पार्टी में थे आपकी पार्टी का संरक्षन उनको दिया गया था छोटे सरकार के नाम से जाने जाते थे इस पर क्या कहेंगे इस छोटे सरकार यह अपने आपको खुद घोसित कर लिए इनके बड़े भाई मानिये दिलीप सिंग जी जिनकी मृत्व हो चुकी है वो आदरनिये लालू जी के शासन काल में मंत्री पत पर रहे और साथी साथ यह भी सच है कि मानिये अनन्द सिंग हमारे दल के विधायक लेकिन हमको बताते हैं यह आत्मगौरब होता है कि जिस समाजिक समू में मैं जन्म लिया जिसके डॉक्टर स्रिकिस्न सिंग सर गनेश दत स्वामी साजानन सरशोती जैसे लोग थे 27 विधायक जीते थे 2005 में सब पर गंभीर आरोप थे तो जो चुनाव हार गये थे मानिये रमास्रेवाउ को मंत्री पद दिया गया था उस समाजिक जकलन में जब जाती और धर्म के नाम पर राजनीत की परिभाशा ते होती थी तो मानिये नितीश कुमार जी ने कहा कि दागी को मंत्री परिश्यत में जगह नहीं देंगे अगर एक कदम बढ़ाया है तो हमने बढ किया वह जेल कग गया तो समाजिक जकलन है यह जाती और धर्म उसका इस्तेमाल हम करकर के हम ही उनका कानूनी इलाज भी जानते थे देख ली आज कहां पहुंच गए जहां बंस गोत्र मिल रहा था राजनीत का एक मौल वाले होटवार में होटवार में दूसरे मौल वाले रास्ते में है पाइपलाइन में तो अनंत सिंग को हराने की बात कर रहे हैं आप लोग लेकिन एक टाइम था जब अनंत सिंग निर्दलिये चुनाओ लड़े थे और वो चुनाओ में वो जीत भी गए थे ना कॉंग्रेस साथी ना बीजेपी और इस बार तो शायद कॉंग स्विकार करने को तयार है सर आखरी सवाल आपसे मेरा कि ललन सिंग को जिताने के लिए क्या निरज कुमार पूरी ताकत जोग देंगे ने दिखे सबसे महत पुर्ण है कि मानिय ललन सिंग जी बिहार सरकार के मानिय मंत्री है अब तक इंडिये गठवंदन ने उम्मीदवा नहीं गोशित किया लेकिन हम इतना जरूर कह सकते हैं कि अगर उम्मीदवार वह होंगे तो जनता दलियू का चुकि मानिय नितीश कुमा जी कि कर्म भूमी रही है मकामा और बाल उस निर्वाचन छत्र का तो जनता दलियू नहीं पूरे आम जन से वह जुड़े हुए रहे अब तो है टोपी वाले तो आज पूलिंग एजन्ट खोजने गए ना मुंगेर तक लोगसभा लिखने नहीं आता वो लोगसभा जाने की तयारी है तो मानिय अनंद सिंग जी का जो आज रोट सो है वो पूलिंग एजन्ट खोजने के लिए है अई लाखों की भीड जमा हो आज तक इनके गाव में जिस गाव में अनंद सिंग कभी रात्री प्रवास नहीं कियाैं, कभी रहते नहीं हैं, घर भी इनका है वहां, नी सुर्योदे देखा नी सुर्यास देखा, इनके गाव में तैस जनवरी को साबजिनिक सभा करेंगे और चुनोती देंगे, कि नर मुंड खोजने चला है नाम उसका क्या है ये लदमा की जनता बताए और बेलशी की जनता बताए और जनता के विचे एक्स्पोज करेंगे इनको कि आप तो बड़े धर्मात्मा है तो अपने गाओं में 17 लोगों की हत्या कैसे हुई मा ब्रामनी के दरबार में कैसे उन माशूम लोगों का अपने परिवार के सदस्यों का जो नहीं होगा अपने गोतिया का नहीं होगा अपने गाओं का नहीं होगा अपने बंस का नहीं होगा उठेकेदार बनता हो का न्याई विवस्था का तो भगवान तो देखते ही है लेक पिढ़ी के नौजवानों को कम से कम उसमें से पटना सेंट्रल मॉल में एकादों को दुकान उकान दे दीजिए विचारा गरीजा कम से कम जो आपके चलते मारे गए वो गरीबती पिछड़ा दलित समुदाय के लोग जो महिलाएं बेवा हुई हैं उनके रोजी रोटी की इं वच्छोरी पठाखा है हमने जो काम किया है तो हम इतना हमको हमको इनिकम टेक्स लिखने नहीं आता इनिकमटेक्स हम भरते हैं विधान समा लिक्रे नहीं जाता है विधान समा हम जानते हैं लेकिन यह तकनीक बताएंगे कैसे संपत्ति सिर्जन किया जाता है और अंतिम रूप से मानिय नितीश कुमार जी के सासनकाल के पहले ये लोग थे रंगदार अब हैं इमोबाइल के रंगदार हिम्मत नहीं है कि बंदूक और पिस्तोल ले करके घूम जाएंगे तो आप किरपा करके हम चुनोती दे रहें कि समाज का जो सबसे महादलिस समुदाय हैती पिछड़ा है किरपा करके किसी भी राष्ट्रिय जनतांतरी गटबंदन के कारिकरता को अपने फोन कर दिया और मोबाइल पर अपनी भ तो ये थे हमारे साथ खास मैमान जदियू के प्रवक्तार नीरज कुमार जिनसम ने खास बात शीत की अभी के लिए बस इतना ही बिहार जारखन की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहें अजय भारत यूट्यूब चैनल की दुनिया में सबसे तेजी से उभरता नाम अजय भारत देश दुनिया की हर खबर की अपडेट रहने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें